नमस्कार, जय जोहार। क्या आप भी गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं? क्या आप भी मेमोरी टेक्निक्स और ट्रिक्स के जरिए बहुत ही कम समय में स्मार्ट स्टडी करना चाहते हैं? क्या आप चाहते हैं कि CGVYAPAM TOPPER आपको पढ़ाए? तो डाउनलोड करिए योगेंद्र साहू क्लासेस ऐप। यहाँ 10 से अधिक गवर्नमेंट एग्जाम्स क्रैक करने वाले और CGVYAPAM टॉप करने वाले योगेंद्र सर CGPSC और CGVYAPAM के अंतर्गत होने वाले सभी एग्जाम्स की तैयारी कराएंगे। तो डाउनलोड करिए Yogendra Sahu classes app to be the best, learn from the best.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Yogendra Sahu Online Classes में। तो आज हम करने वाले हैं ग्रंथियों से क्वेश्चन। ग्रंथियां दो प्रकार की, तो इंडोक्राइन ग्लैंड और एक्सोक्राइन ग्लैंड। तो हम लोग दोनों का क्वेश्चन करने वाले हैं, ठीक है। ये आपके प्रयोगशाला परिचालक और कृषि मंडी के लिए भी बहुत काम आएगा, क्योंकि प्रयोगशाला परिचालक में 60 नंबर का Science आने वाला है, जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, आपका Bio, ये तीनों सब्जेक्ट आएगा। तो Bio का एक बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर है ग्लैंड, ग्रंथियाँ। तो यहाँ से क्वेश्चन आने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा है, तो आप सभी ये वीडियो जरूर देखिए। और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ये सीरीज़ अभी लगातार एग्जाम तक चलने वाली है और ये सीरीज़ यूट्यूब पर बिल्कुल फ्री है। लेकिन अगर आपको इस सीरीज़ का पीडीएफ चाहिए, चाहे Bio हो, फिजिक्स MCQ सीरीज़ कंप्लीट हो चुका है, केमिस्ट्री भी स्टार्ट हो चुका है, तो इन तीनों का अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो मात्र थर्टी रुपीज़ में आपको अवेलेबल हो जाएगा। लेकिन उसके लिए आपको डाउनलोड करना पड़ेगा Yogendra Sahu Classes ऐप, वहाँ से आपको ये आसानी से मिल जाएगा। इसके साथ साथ ही आप प्रयोगशाला परिचालक कृषि मण्डी बोर्ड का अगर कोर्स परचेज करना सक चाहते हैं या फिर Test Series परचेज करना चाहते हैं तो आप सभी Yogendra Sahu Classes app download कर सकते हैं, या फिर eight double seven zero one two three six eight seven इस नंबर पर कॉल करके किसी भी कोर्स के बारे में जानकारी ले सकते हैं या Test Series के बारे में जानकारी ले सकते हैं, ठीक है। और वीडियो को आप लोग लास्ट तक देखिएगा, ये आपके लिए बहुत ही यूज़फुल रहेगा। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। मनुष्यों में अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं है। देखिए क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, कौन सा इंडोक्राइन ग्लैंड नहीं है, है नहीं है में विशेष ध्यान देना है हमको, नहीं तो हमारा प्रश्न क्या हो सकता है, गलत हो सकता है। तो यहाँ पूछ रहा है कि ह्यूमन में इंडोक्राइन ग्लैंड नहीं है, तो थायराइड ग्रंथि, जनन ग्रंथि, पीयूष ग्रंथि या फिर यकृत, कौन सा इंडोक्राइन ग्लैंड नहीं है? तो मैंने तो बताया था थायराइड ग्रंथि इंडोक्राइन ग्लैंड होता है, तो ये तो है। जनन ग्रंथि जहाँ से एस्ट्रोजन और टेस्टोस्टेरोन रिलीज हो रहा था, तो ये भी है। अंतःस्रावी ग्रंथ, पीयूष ग्रंथि भी है, मास्टर ग्रंथि। यकृत नहीं है। लीवर क्या है? लीवर एक्सोक्राइन ग्लैंड है, ठीक है।
Exocrine gland, exocrine gland है लीवर, तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, दूसरा क्वेश्चन क्या कहता है, दूसरा क्वेश्चन कह रहा है थायरॉक्सिन के संश्लेषण के लिए निम्नलिखित में से क्या आवश्यक है? तो थायरॉक्सिन के संश्लेषण के लिए निम्नलिखित में से क्या आवश्यक है? पोटेशियम, सोडियम, कैल्शियम या फिर आयोडीन। तो थायरॉक्सिन हार्मोन कहाँ से निकल रहा था? थायराइड ग्रंथि से, और उसके संश्लेषण के लिए क्या आवश्यक होता है? तो आयोडीन आवश्यक होता है। थायराइड ग्रंथि में मैंने बताया था कि थायरॉक्सिन हार्मोन क्या कर, क्या काम करता है, हमारा जो मस्तिष्क का मानसिक विकास रहता है उसको क्या करता है, नियंत्रित रखता है। अगर उसको अच्छे मात्रा में थायरॉक्सिन हार्मोन रिलीज नहीं हुआ तो मानसिक रूप से वो कमजोर हो जाता है, विकृत हो जाता है, ठीक है। तो उसके लिए आवश्यक क्या, आयोडीन, ठीक है। नमक में रहता है आयोडीन, हमारे बोलते भी है ना आयोडीन युक्त नमक का ही क्या करना चाहिए, सेवन करना चाहिए, ताकि क्या हो, मानसिक कमजोरी ना हो। भारत का नमक आयोडीन नमक, ठीक है, टाटा युक्त नमक, ए, टाटा नमक आयोडीन युक्त नमक ऐसा बोलते हैं ना। और उसमें जो बच्चा दिखाता है वो कैसे रहता है, मल्टी टैलेंटेड रहता है, प्रोजेक्ट वर्क भी कर लेगा, डांस वर्क भी कर लेगा, ड्राइंग भी कर लेगा, सब भी कर लेगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि वो आयोडीन युक्त नमक खा रहा है, उसका जो मानसिक विकास है वो क्या हो रहा है, तेजी से हो रहा है, अच्छे से हो रहा है, इसीलिए। अब थर्ड क्वेश्चन देखते हैं, इंसुलिन हार्मोन का स्रावण कहाँ से होता है? अब इंसुलिन हार्मोन कहाँ से रिलीज होता है? थायराइड ग्रंथि से होता है, पीयूष ग्रंथि से होता है, अधिवृक्क से होता है या फिर अग्नाशय से होता है? कहाँ से होता है इंसुलिन हार्मोन का रिलीज? रिलीज तो वो होता है अग्नाशय, मतलब क्या, पेनक्रियाज, क्रियाज, पेनक्रियाज से होता है किसका हार्मोन रिलीज, इंसुलिन का। और इंसुलिन क्या काम करता है फिर हमारे शरीर में शर्करा की मात्रा को कंट्रोल करने का काम करता है। अगर इंसुलिन कम रिलीज हुआ तो क्या होता है, कम रिलीज होता है अगर इंसुलिन हमारे शरीर में, तो शरीर में जो शुगर की मात्रा है वो बढ़ जाती है, ठीक है। वो कम रिलीज हुआ तो शुगर बढ़ जाएगा, क्या प्रॉब्लम हो जाएगा, मधुमेह है, शुगर की प्रॉब्लम हो जाएगी। लेकिन वहीं अगर इंसुलिन ज़्यादा रिलीज हो गया, ठीक है, तो ज़्यादा रिलीज हो जाएगा तो शुगर की मात्रा क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। जस्ट अपोजिट है ये, और हाइपोग्लाइसेमिया का रोग हो जाएगा हमको। तो ये बात आप लोग ध्यान रखेंगे। फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं, इंसुलिन किसे विनियमित करता है? तो इंसुलिन अभी मैंने बताया कि शरीर में शर्करा की मात्रा, शुगर की मात्रा को कंट्रोल करता है, तो प्रजनन, हृदय गति, शारीरिक विकास तो होगा नहीं, क्या होगा, ऑप्शन डी हो जाएगा। रक्त शर्करा का स्तर, और रक्त शर्करा का स्तर मैंने बता दिया कि इंसुलिन अगर ज़्यादा होगा तो इंसुलिन अगर ज़्यादा हुआ तो रक्त की, रक्त में जो शुगर की मात्रा है वो क्या हो जाएगी, ब्लड में शुगर की मात्रा कम हो जाएगी। जस्ट अपोजिट है, अगर इंसुलिन ज़्यादा तो शुगर कम ब्लड में, वहीं अगर इंसुलिन कम तो शुगर ज़्यादा। और जिनका शुगर कम रहता है उनको डेली डेली इंसुलिन का इंजेक्शन लगाना पड़ता है, देखे भी होंगे कई लोग।
अभी यहाँ पे हार्मोन दिया है और हार्मोन कहाँ, कौन से ग्लैंड से, कौन से ग्रंथि से रिलीज होता है ये दिया गया है। तो हमको क्या करना है, मिलान करना है। कोलिप के हार्मोन, कोलिप के हार्मोन कहाँ से निकलते हैं? तो कोलिप हार्मोन निकलती है पैराथायराइड ग्रंथि से, पैराथायराइड ग्लैंड से। और एल्डोस्टेरोन, तो एल्डोस्टेरोन कहाँ से निकलेगा? तो ये निकलता है अधिवृक्क ग्लैंड, एड्रिनल ग्लैंड से, ठीक है, एल्डोस्टेरोन। प्रोलैक्टिन, तो प्रोलैक्टिन मैंने बताया था ये पीयूष ग्रंथि से, पीयूष ग्लैंड से निकलता है, पिट्यूटरी ग्रंथि से। और प्रोलैक्टिन हार्मोन क्या काम करता है, जो गर्भवती माता रहती है उसमें दूध जो बनता है और उसके दूध बनने का, दूध बनाने का काम करता है प्रोलैक्टिन। और ऑक्सीटोसिन क्या काम करेगा, तो दूध को रिलीज करने का काम करेगा, ठीक है। और मेलाटोनिन, तो ये मेलाटोनिन जो हार्मोन है वो निकलता है पीनियल ग्लैंड से। पीनियल ग्लैंड अंतःस्रावी ग्रंथि में सबसे छोटा ग्लैंड होता है, ये हमारे थर्ड आई के पास रहता है, यहाँ पे महादेव का तीसरा आंख रहता है ना, ये वहीं पर बहुत छोटा सा रहता है। और ये क्या काम करता है, हमारे को, हमको हमारे में नींद लाने का काम करता है। इसके साथ साथ ही मेलाटोनिन हार्मोन हमारे शरीर का रंग, रंग पर भी क्या करता है, इफेक्ट डालता है। मतलब जिसके में मेलाटोनिन हार्मोन ज़्यादा, उसका रंग ज़्यादा सांवला, ऐसा, ठीक है। और नींद लाने का काम करता है कौन सा, ये पीनियल ग्लैंड। और ये बच्चों में ज़्यादा क्या रहता है, ज़्यादा वर्क करता है, इसीलिए देखना छोटे बच्चे ज़्यादा सोते रहते हैं, दिन भर सोते रहते हैं। वह, वही जैसे जैसे उम्र होते जाती है तो पीनियल ग्लैंड धीरे धीरे क्या कम, तो जैसे जैसे उम्र बढ़ते जाता है नींद कम आने लगता है। जैसे बहुत बुजुर्ग लोगों को देखना थोड़ा कम नींद आता है, वही छोटे बच्चे क्या दिन भर सोते रहते हैं। तो ये हो गया फिफ्थ क्वेश्चन। सिक्स क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा हार्मोन पिट्यूटरी ग्लैंड के द्वारा स्रावित नहीं किया जाता, इसमें नहीं किया जाता है। तो मैंने बताया था ना आपको थ्योरी क्लास में कि पिट्यूटरी ग्लैंड ये पीयूष ग्रंथि, उसमें से कौन कौन सा हार्मोन रिलीज होता है। तो एक तो ग्रोथ हार्मोन था, एक तो थायरोट्रॉपिक हार्मोन था, एक तो क्या था प्रोलैक्टिन हार्मोन था, एक तो क्या था वेसोप्रिन था, और एक और एक क्या था एंटीड्यूरिक हार्मोन, मतलब वो वेसोप्रिन का ही नाम है। तो कौन कौन सा रिलीज नहीं होता, तो थायराइड उत्तेजक हार्मोन, ये तो थायरोट्रॉपिक हार्मोन का ही नाम है, मतलब जो थायराइड ऑक्सी थायराइड ग्रंथि को क्या कर रहा था, कंट्रोल कर रहा था, उसको थायरॉक्सिन हार्मोन रिलीज करने के लिए प्रेरित कर रहा था, तो ये तो रिलीज करता है। प्रोलैक्टिन भी रिलीज करता है दूध के निर्माण के लिए, और वैसोप्रिन जो ब्लड में जल की मात्रा है उसको कंट्रोल करता है, ठीक है। अगर कम रिलीज होता है तो यूरिन पतला हो जाता है और ब्लड गाढ़ा हो जाता है, ठीक है। और यूरिन पतला ज़्यादा बाहर ज़्यादा मात्रा में पानी निकल जाएगा और डिहाइड्रेशन की समस्या हो जाएगी। लेकिन वहीं अगर वैसोप्रिन ज़्यादा रिलीज हो गया हमारे शरीर में तो क्या हो जाएगा, जो यूरिन है वो गाढ़ा हो जाएगा और ब्लड पतला हो जाएगा। तो यूरिन गाढ़ा तो भी यूरिया ज़्यादा मात्रा में नहीं निकल पा रहा है, तो वो भी शरीर के लिए हानिकारक है। और क्या नहीं निकलता, तो सोमेटोस्टैटिन क्या होता है, पिट्यूटरी ग्रंथि या पीयूष ग्रंथि से रिलीज नहीं होता है। ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, इसके लिए सही आंसर हो जाएगा।
सूरज की रोशनी के संपर्क में आते ही हमारी त्वचा सांवली हो जाती है, ऐसा किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो सूरज की उपस-, सूरज की रोशनी में आते हैं तो हमारे, हम लोग बोलते हैं ना कि टैनिंग हो गया, तो एकदम गोरे गोरे लोगों के में ज़्यादा दिखता है कि टैनिंग हो गया तो पूरे का-, काले हो गए, और हम लोग पहले से ही सांवले रहते हैं तो उतने सब उतना पता नहीं चलता, ठीक है। तो ये किसके कारण होता है? कारोटिल या फिर ऑक्सी, ऑक्सीलोफाइट या फिर मेलेनिन। तो ये होता है मेलेनिन के कारण, और ये कहाँ से रिलीज हो रहा था? जो हमारी पीनियल ग्रंथि थी वहां से। नेक्स्ट है, मानव हाइपोथैलेमस ग्रंथि होती है। मानव हाइपोथैलेमस कहाँ होती है? उदर के ठीक नीचे, मतलब स्टमक के नीचे या गर्दन के निचले हिस्से में या मस्तिष्क में उपस्थित होता है, या फिर श्वास नली से जुड़ा रहता है। तो जब मैंने ब्रेन पढ़ाया था तो ब्रेन में मैंने बताया था कि उसका, उसके जो फ्रंट ब्रेन है उसका एक भाग कौन सा है? डायसेफेलॉन। और डायसेफेलॉन का फिर चार अलग अलग टाइप था, थैलेमस, मेटाथैलेमस, एपिथैलेमस और हाइपोथैलेमस। तो हाइपोथैलेमस ग्रंथि कहाँ पे रहेगा? तो हाइपोथैलेमस ग्रंथि रहेगा मस्तिष्क में उपस्थित। और ये हाइपोथैलेमस ग्रंथि फिर क्या काम करेगा? ये हमारे शरीर के अंदर के टेम्परेचर को बताएगा, इसके साथ साथ अंदर ब्लड प्रेशर को भी बताएगा, जो भूख, निद्रा, प्यास और जो थकान है, इन सब के बारे में जानकारी कौन देता है हमको? हाइपोथैलेमस, ठीक है। लेकिन वही अगर हम लोग को बाह्य वातावरण के टेम्परेचर के बारे में जब जानकारी चाहिए रहती है तो वो कौन बताता है? वो बताता है थैलेमस। ये क्या है? हाइपोथैलेमस। ये अंदर के टेम्परेचर को बताएगा। ये हमारा नेचर भी डिसाइड करता है कि हम एकदम गुस्सैले हैं कि थोड़े शांत स्वभाव के हैं कि कैसे हैं, ठीक है। ये सब कौन बताता है? हमारा हाइपोथैलेमस बताता है। एडीएच का फुल फॉर्म क्या है, मतलब पूरा नाम क्या है? एंटी हाई यूरेटिक हार्मोन या एसिडिक हाई यूरेटिक हार्मोन या एडेसिव हाई ड्यूरेटिक हार्मोन। तो एडीएच क्या होता है? एडीएच होता है एंटी हाई यूरेटिक हार्मोन या हाई ड्यूरेटिक हार्मोन, ठीक है। इसका full form anti high diuretic hormone release होता है पीयूष ग्रंथियों से। महिलाओं में मादा हार्मोन एस्ट्रोजन किसके द्वारा स्रावित होता है? ठीक है, तो जनन ग्रंथि में मैंने बताया था महिलाओं में अलग रिलीज होता है और पुरुषों में अलग रिलीज होता है। तो महिलाओं में कौन सा हार्मोन निकल रहा है? तो एस्ट्रोजन हार्मोन। एस्ट्रोजन के हार-, हार्मोन अब वो कहाँ से स्रावित होता है? डिंबवाहिनी, गर्भाशय या गर्भाशय ग्रीवा या फिर अंडाशय। तो वो निकलता है अंडाशय से, ओवरी से, ठीक है। ओवरी से क्या नि-, क्या रिलीज होगा? एस्ट्रोजन। और एस्ट्रोजन क्या काम करेगा? जो, अ, फीमेल में जो एग्स का निर्माण होता है ये उसको, उस पर नियंत्रण रखता है, ठीक है। कौन सा? एस्ट्रोजन हार्मोन। और ये लड़कियों के, अ, बाकी जितने भी पीरियड साइकिल है वो उसको क्या करेगा, कंट्रोल करने का काम करेगा। अब एस्ट्रोजन हार्मोन के साथ साथ जो मादा जनन अंग है उससे और कौन सा हार्मोन रिलीज हो रहा है, तो एक होता है प्रोजेस्ट्रॉन, एक है प्रोजेस्ट्रॉन और एक है रिलैक्सिन हार्मोन, एक है रिलैक्सिन हार्मोन। तो प्रोजेस्ट्रॉन क्या काम करेगा, ये प्रोटेक्ट करने का काम करता है किसको, जो माता के गर्भ में जो भ्रूण है, जो बच्चा है, ये उसको प्रोटेक्ट करने का काम करता है। अगर ये प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन रिलीज नहीं हुआ मतलब क्या, बच्चा सुरक्षित नहीं रह पाता, उस, उसका प्रोटेक्शन नहीं हो पाता और क्या हो जाता है, मिसकैरेज हो जाता है, ठीक है। और रिलैक्सिन हार्मोन, तो रिलैक्सिन हार्मोन कब काम आता है, रिलैक्सिन हार्मोन कब रिलीज होता है, जब डिलीवरी का समय हो जाता है ना, तब रिलैक्सिन हार्मोन रिलीज होता है और नॉर्मल डिलीवरी में वो क्या करता है, हेल्प करता है। किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि के नाम से भी जाना जाता है? पेनक्रियाज, हाइपोथैलेमस, पिट्यूटरी या एड्रीनल। किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि के नाम से जाना जाता है? तो थ्योरी क्लास में मैंने ये बताया था, जो पिट्यूटरी ग्रंथि रहती है या पीयूष ग्रंथि रहती है उसी को ही मास्टर ग्रंथि के नाम से जाना जाता है। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। बारहवां क्वेश्चन देखते हैं, बारहवां क्वेश्चन क्या कहता है, मानव शरीर में पिट्यूटरी ग्रंथि कहाँ स्थित होती है? अब मास्टर ग्रंथि बोलता है ये तो समझ में आ गया, लेकिन ये रहता कहाँ पास है? प्लीहा के पास, प्लीहा मतलब स्प्लीन, मस्तिष्क के तले पर या गुर्दे के शीर्ष पर। तो पिट्यूटरी ग्रंथि कहाँ पे होती है? तो ये मस्तिष्क के तले पर होती है। जैसे कि ये क्या है, हम मान लेते हैं हमारा ह्यूमन ब्रेन है, तो इसका जो बेस रहता है, उसका जो तल रहता है, यहीं पे क्या पाया जाता है, ये पीयूष ग्रंथि पाई जाती है। तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ से अलग अलग प्रकार के हार्मोन निकल रहे थे, ग्रोथ हार्मोन, ठीक है, thyrotropic hormone, prolactin hormone, vasopressin hormone, ये सब यहाँ से क्या हो रहा था, रिलीज हो रहा था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन बच्चे के जन्म के बाद दूध बनने की प्रक्रिया को उत्तेजित करता है? अब दूध बनने की प्रक्रिया को कौन उत्तेजित करेगा? एस्ट्रोजन, प्रोलैक्टिन या एंड्रोजन या प्रोजेस्टिन। तो ये किस, कौन उत्तेजित करता है उसको? प्रोलैक्टिन। लैक्टोज दूध से संबंधित, तो माताओं में जो दूध बनने की प्रक्रिया है बच्चे के जन्म के बाद, वो किसके कारण होगा? प्रोलैक्टिन के कारण। और जो स्रावण है, रिलीज वाला है, वो किसके कारण होगा? वो होगा ऑक्सीटोसिन की मदद से, वो होगा ऑक्सीटोसिन की मदद से, ठीक है। और ये प्रोजेस्ट्रिन, ये मैंने बताया कि जो गर्भ में जो बच्चा रहता है, भ्रूण रहता है, उसकी सुरक्षा के लिए रहता है।
आपातकालीन स्थिति के दौरान कौन सा हार्मोन उत्सर्जित होता है? आपातकालीन स्थिति के दौरान कौन सा हार्मोन रिलीज होता है? कॉर्टिकोट्रोपिन या एड्रेनिल या नॉर एपिनोनेफ्रिन या फिर कॉर्टिसोल। तो आपातकालीन के समय जो भी हार्मोन रिलीज होता है वो होता है एड्रेनिल हार्मोन। फिफ्टींथ देखते हैं ये क्या बोलता है, यकृत द्वारा स्रावित पित्तरस कहाँ एकत्र होता है? ठीक है, यकृत मतलब लीवर, लीवर में क्या बनता है? बाइल जूस, पित्त, पित्तरस को बोलते हैं बाइल जूस। ठीक है, ये क्या है? लीवर। अगर ज़्यादा हिंदी हो गया तो मैं इंग्लिश में बता दे रही हूँ, ठीक है, कि बेसिक वर्ड को लीवर में जो रिलीज होता है बाइल जूस वो कहाँ पर इकट्ठा होता है? पित्ताशय में, अग्नाशय में, छोटी आंत में, या ऑप्शन डी है बड़ी आंत में। तो ये कहाँ पर एकत्र होता है? तो बनता पित्तरस तो लीवर में है, लेकिन स्टोर कहाँ पर होता है? पित्ताशय में होता है। इसको बोलते हैं गॉल ब्लैडर। ठीक है, गॉल ब्लैडर ये उसी से जुड़ा रहता है, जैसे कि ये हो गया हमारा क्या, लीवर। लीवर से इधर फिर क्या कनेक्ट रहता है? यहाँ पर पित्ताशय, गॉल ब्लैडर, यहीं पर क्या इकट्ठा होगा? पित्तरस इकट्ठा होगा। और पित्तरस का हरा रंग जो यकृत में बनता है विलिंगन, ये उसके कारण होता है। आंसू का निर्माण किस, किस ग्रंथि में होता है? सेरुमिन ग्रंथि, लेक्राइमल ग्रंथि या श्वेत ग्रंथि या सेबिसियस ग्रंथि। तो लेक्राइमल ग्रंथि में क्या होता है? आंसू का निर्माण होता है। और ये लेक्राइमल ग्रंथि कहाँ पर रहता है? ये हमारे आंख के ऊपर भाग में। तो ये रहा हमारा क्या, आंख। ठीक है, ये रहा हमारा आंख। और आंख के ऊपर साइड में क्या रहेगा? लेक्राइमल ग्रंथि रहेगा। लेक्राइमल ग्रंथि ही क्या काम करेगा? आंसू बनाने का काम करेगा। और ये जो पंक्चम रहता है, पंक्टम रहता है, मतलब ये जो किनारे में लाल कलर का आपको मांस दिख रहा होगा आंखों में, वही क्या है? पंक्चम है। तो वो क्या काम करता है? वो आंसू को स्टोर करने का काम करता है। कभी-कभी आंख डब डबडबा गया तो आंसू तो रहेगा, लेकिन वो कभी टपकता नहीं है। वो कहाँ स्टोर हो जाता है? ये पंक्चम में स्टोर हो जाता है। और ये क्या काम करता है? वो आंसू को नाक में भेजने का काम करता है। तो जबरदस्ती सर्दी नहीं, ऐसा सब जो करते रहते हैं हम लोग रोने के टाइम, मारा उसने ऐसा टाइप का, तो वो क्यों? क्योंकि ये जो पंक्चम है वो क्या कर दिया, आंसू को नाक में भेज दिया। फिर आंसू कहाँ से निकलने लग गया? आंखों के बजाय नाक से निकलने लग गया। तो ये थोड़ा समस्या हो जाता है, लोगों को लगता है कैसे अचानक से सर्दी हो गया, नाक बहना स्टार्ट हो गया क्या? तो ये नाक बहना स्टार्ट नहीं होता है, नाक से क्या निकलना स्टार्ट हो जाता है, आंसू निकलना स्टार्ट हो जाता है। तो ये हो गया लेक्राइमल ग्रंथि।
नेक्स्ट है, यकृत किस कोशिका से मिलकर बना होता है? तो यकृत किस कोशिका से मिलकर बना रहता है? हेपेटाइटिस को, हेपेटिक कोशिका या फिर कूपर कोशिका या ए और बी दोनों। तो जो लीवर जो है हमारा वो हेपेटिक कोशिका और कूपर कोशिकाएं दोनों से मिलकर बनी होती है, ठीक है। अगर हेपेटिक कोशिका अगर इफेक्ट हुआ मतलब तो हमको क्या बीमारी, हेपेटाइटिस पीलिया की बीमारी। कूपर कोशिकाएं किसको ऑब्जर्व करती है, जैसे कि कोई शराब पी रहा है उसको या कोई जहर पी रहा है उसको, एक टाइम तक वो अपने कैपेसिटी तक वो उसको क्या करेगी, सहेगी, नहीं सह पाई तो क्या हो जाती है, नष्ट हो जाती है। इसलिए जो लोग ज़्यादा ड्रिंक करते हैं, जो शराबी लोग रहते हैं, उनकी यकृत, उनका लीवर क्या हो जाता है, खराब हो जाता है। क्योंकि माना कि जो लीवर की जो कोशिकाएं हैं वो अपने आप को रिकंस्ट्रक्ट कर लेती है, पुनर्निर्माण कर लेती है अगर क्षतिग्रस्त हो गई तो। तो इसका मतलब ये नहीं कि रोज रोज ड्रिंक करे, रोज रोज उसका भी तो एक कैपेसिटी होगा भाई, अपने हद तक वो क्या कर पाएगा, ठीक करने का काम कर पाएगा। रोज ही रोज एक ही काम होने लग जाए तो फिर वो भी क्या हो जाएगा, अब कुछ नहीं हो सकता भाई, तो मैं खराब ही हो जाता हूँ इसीलिए। नेक्स्ट क्या है, हेपेरिन का निर्माण किस ग्रंथि में होता है? हिपैरिन का निर्माण किस ग्रंथि में होता है? लेक्राइमल ग्रंथि, यकृत, श्लेष्मा ग्रंथि या फिर तैलीय ग्रंथि। तो जो हिपैरिन रहता है, हिपैरिन क्या काम करता है, शरीर के अंदर ब्लड को जमने से रोकता है, ठीक है, ताकि वो फ्लो होते रहे। तो ये बनता है यकृत में, हमारे लीवर में। और लीवर क्या है, ये एक्सोक्राइन ग्लैंड है, ठीक है, एक्सोक्राइन ग्लैंड ये कौन सा है, तो हमारा लीवर है। सीबम का निर्माण कौन सी ग्रंथि करती है? तो सीबम का निर्माण कौन सी ग्रंथि करती है? Gastric gland, sebaceous gland, salivary gland या मेबोमेन ग्लैंड। तो सीबम का निर्माण कौन करता है? तो सीबम का निर्माण करता है सेबेसियस ग्लैंड। ये क्या रहता है, ये नाक के ऊपर में रहते हैं, और जो हम लोग बोलते हैं ना हमारा स्किन ऑयली है, और ऐसे निकाल के दिखाते भी रहते हैं कि ऑयली ऑयली है, तो ये ऑयली ऑयली नहीं है, ये क्या है, सीबम है। और इसको हम लोग साफ करने के लिए रात दिन फिर फेस वॉश से मुंह धोते रहो। लड़कियाँ क्लीन एंड क्लियर, और लड़के क्या, Garnier men face wash, यही सब यूज़ करते रहते हैं फिर। अब रेनिन एंजाइम किस ग्रंथि से स्रावित होता है? जो रेनिन एंजाइम है वो किस ग्रंथि से स्रावित होता है? जठर ग्रंथि, लाल ग्रंथि या श्लेष्मा ग्रंथि। तो रेनिन एंजाइम स्रावित होता है जठर ग्रंथि से, ठीक है, जठर ग्रंथि से, गैस्ट्रिक ग्लैंड से। और ये क्या काम करती है? तो ये रेनिन जो है वो क्या काम करेगी, वो दूध को पचाने का काम करती है, ठीक है। किसको पचाने का काम? दूध को पचाने का काम। और जो गैस्ट्रिक ग्लैंड है वहाँ से एक पेप्सिन नामक भी एंजाइम क्या होता है, रिलीज होता है। वो क्या काम करता है, प्रोटीन को पचाने का काम करता है। रेनिन बच्चों में ज़्यादा वर्क करता है क्योंकि वो ज़्यादा दूध पीते हैं तो वो उन ज़्यादा पाचन शक्ति उनको देता है। वयस्कों में वो धीरे धीरे क्या हो जाता है, कम हो जाता है। और ये रेनिन उस दूध को दही बनाने का भी काम करता है। कभी-कभी देखना बच्चे दूध तो पीते हैं लेकिन जब कभी ओवरफ्लो हो जाता है ना उनके मुंह से तो एकदम दही के रूप में क्या करते हैं, उसको बाहर करते हैं। तो रेनिन दूध से दही बनाने का भी काम करता है। तो ये रहा इसका बीस क्वेश्चन। तो कैसा लगा वीडियो ये आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।